हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel A to Z biology classes पर। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ BIOLOGY एनसीईआरटी। देखिए दो अंकों वाले यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए सीधे वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि अंडाशय तथा वृषण के दो दो कार्य लिखिए। यह क्वेश्चन कई बार पूछा भी जा चुका है, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से तैयार करेंगे। देखिए सबसे पहले यदि हम बात करें अंडाशय के कार्यों की, यानी कि फंक्शंस ऑफ ओवरी। ओवरी के दो प्रमुख कार्य हैं। पहला काम तो ये होता है कि अंडाणुओं का निर्माण करना, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ ओवम। ओवम का निर्माण करना ही सबसे पहला और सबसे बढ़िया काम होता है अंडाशय का। तो अंडाशय का जो सबसे बढ़िया काम है वो क्या है? अंडाणुओं का निर्माण करना, यानी ओवम का निर्माण करना। दूसरा जो कार्य है अंडाशय का वो है एस्ट्रोजन हार्मोन्स का स्रावण करना, जो कि मादा में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए उत्तरदायी होता है। एस्ट्रोजन हार्मोन्स को ही हम बेसिकली प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स कहते हैं। तो मुख्य रूप से जो अंडाशय इसके द्वारा जिस हार्मोन्स का रिलीज होता है या जो जो हार्मोन्स निकलता है उसका नाम है एस्ट्रोजन या प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स, जो कि किसी भी फीमेल के अंदर द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए उत्तरदायी होता है। इसके बाद दूसरा यहाँ पे है वृषण के कार्य, यानी टेस्टिस के कार्य जितने भी हैं, तो उसमें पहला जो काम है वो है शुक्राणुओं का निर्माण करना। सेम जैसे अंडाशय का प्रमुख कार्य है अंडाणुओं का निर्माण करना, उसी प्रकार वृषण का कार्य है शुक्राणुओं का निर्माण करना। और यह शुक्राणुओं का निर्माण बेसिकली एक प्रक्रिया के माध्यम से होता है, जिस क्रिया को हम कहते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, यानी कि शुक्राणु जनन की प्रक्रिया के थ्रू शुक्राणुओं का निर्माण होता है। दूसरा प्रमुख कार्य है टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण करना। वृषण के अंदर कई सारी लीडिंग कोशिकाएं होती है, जिसको कि हम अंतराली कोशिकाएं भी कहते हैं। उन्हीं कोशिकाओं से टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण होता है और यही टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स जो होता है यही किसी भी मेल या नर के अंदर द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का निर्माण करता है। दूसरा क्वेश्चन है, क्या कारण है कि पुरुषों में वृषण उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं? तो देखिए सबसे पहला तो मेन रीजन क्या है कि किसी भी यदि हम मेल की बात करते हैं तो उनमें एक जोड़ी यानी कि दो वृषण या टेस्टिस उदर गुहा के बाहर वृषण कोश के अंदर स्थित होते हैं। अब चूंकि जो बॉडी का टेम्परेचर होता है, बॉडी के टेम्परेचर से दो से तीन डिग्री सेल्सियस कम टेम्परेचर जो है या तापमान आप कह सकते हैं, ये वृषण कोश का होता है। अर्थात जो वृषण कोश का तापमान होता है वो बॉडी के तापमान से दो से तीन डिग्री सेल्सियस कम होता है, जो कि शुक्राणुओं के परिपक्वन के लिए उपयुक्त माना जाता है। जिस कारण से ही आप कह सकते हैं कि जो पुरुषों के वृषण हैं वो स्थायी रूप से उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं वृषण कोश में। तो पुरुषों में एक जोड़ी वृषण जो है वो उदर गुहा के बाहर स्थित होते हैं। क्यों? क्योंकि जो बॉडी का टेम्परेचर होता है, बॉडी के टेम्परेचर से दो से तीन डिग्री टेम्परेचर कम होता है वृषण गुहा, वृषण कोश का, यानी कि उदर गुहा के बाहर का, जो कि शुक्राणुओं के परिपक्वन के लिए या विकास के लिए उपयुक्त माना जाता है, जिस कारण से ही वृषण उदर गुहा के बाहर स्थायी रूप से वृषण कोश में स्थित होते हैं।
तीसरा क्वेश्चन है, यदि लीडिंग कोशिकाएं नष्ट हो जाए तो नर के लैंगिक लक्षणों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए, आपको पहले ही पता है कि जो लीडिंग कोशिकाएं होती है या जो अंतराली कोशिकाएं होती है, इन्हीं से टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण होता है। और टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स ही क्या करता है, किसी भी मेल के अंदर द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करता है या निर्माण करता है। तो जब लीडिंग कोशिकाएं ही नष्ट हो जाएगी तो टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण ही नहीं होगा और नर के द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास क्रमशः रुक जाएगा। तो इसका राइट आंसर यही लिखेंगे आप कि मानव में जो नर होता है, नर के वृषण में लीडिंग कोशिकाएं उपस्थित होती है और इन लीडिंग कोशिकाओं से टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण होता है और यदि लीडिंग कोशिकाएं नष्ट हो जाएगी तो टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण नहीं होगा और किसी भी मेल या नर के अंदर द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास रुक जाएगा। इसके बाद चौथा क्वेश्चन देखिए क्या है कि मादा युग्मकोद्भिद या भ्रूणकोश का नामांकित चित्र बनाइए। देखिए, जब भी मादा युग्मकोद्भिद या भ्रूणकोश यानी कि एम्ब्रियो सैक के डायग्राम की बात करते हैं, इसमें सबसे पहली चीज यहाँ से एक क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि एक परिपक्व भ्रूणकोश में कितने केंद्रक और कोशिकाएं होती है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, किसी भी भ्रूणकोश के अंदर सात कोशिकाएं और आठ केंद्रक होती है। तो इनमें इसकी संरचना जब आप देखते हैं तो इसकी संरचना में आपको ऊपर की ओर तीन कोशिकाएं दिखाई देती है और ये तीनों कोशिकाएं लगभग समान आकार की होती है। इन कोशिकाओं को हम प्रतिमुखी कोशिकाएं यानी कि एंटीपोडल सेल कहते हैं। इसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो ये बीच वाली पूरी जो कोशिका होती है, चूंकि ये कोशिका बीच में है इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, सेंट्रल सेल कहते हैं यानी कि केंद्रीय कोशिका कहते हैं। ये यहाँ पे आप देख भी सकते हैं केंद्रीय कोशिका। तो ये पूरी की पूरी जो बीच वाली कोशिका ये सेंट्रल सेल कहलाती है यानी कि केंद्रीय कोशिका। तो एक कोशिका तो हो गई केंद्रीय कोशिका और तीन हो गई प्रतिमुखी कोशिकाएं। इसके बाद नीचे साइड जब आप आएंगे तो यहाँ पे एक जो बड़ी वाली कोशिका दिखाई दे रही है ये वाली, इसको कहते हैं हम एग सेल यानी कि अंड कोशिका। और अंड कोशिका के दोनों साइड आप देख रहे हैं कि समान आकार की यानी छोटे छोटे आकार की दो कोशिकाएं हैं और इन दो कोशिकाओं को हम क्या कहते हैं, सहायक कोशिका कहते हैं। इसको इंग्लिश के अंदर सिनर्गिड सेल भी कहते हैं। तो सिनर्गिड सेल और एग सेल, तो कुल मिलाकर के आप पाएंगे कि किसी भी मादा युग्मकोद्भिद के डायग्राम में सात कोशिकाएं होती है। तो एक कोशिका तो हो गई आपकी सेंट्रल सेल यानी कि केंद्रीय कोशिका। इसके बाद जो ऊपर की तीनों कोशिकाएं हैं वो प्रतिमुखी कोशिका हो गई, तो तीन एक चार हो गई। फिर एक अंड कोशिका हो गई पांच और फिर दो सहायक कोशिकाएं यानी कि सिनर्गिड सेल, तो कुल मिलाकर के सात कोशिकाएं हो गई। अब आपको केंद्रक देखना है तो एक परिपक्व भ्रूण कोश के अंदर आठ केंद्रक होते हैं। तो आप यहाँ पे पाएंगे कि जो केंद्रीय कोशिका है इस केंद्रीय कोशिका के अंदर दो केंद्रक होते हैं, तो केंद्रीय कोशिका के अंदर दो केंद्रक हो गए। फिर तीन प्रतिमुखी कोशिकाएं यानी कि एंटीपोडल सेल है, तीनों ही एंटीपोडल या प्रतिमुखी कोशिकाओं के अंदर एक एक केंद्रक होता है, तो तीन कोशिकाओं के अंदर तीन केंद्रक ये हो गए।
और केंद्रीय कोशिका के अंदर के दो केंद्रक, तो तीन और दो पांच हो गए। फिर इसके बाद एक केंद्रक जो है अंड कोशिका के अंदर है, तो ये छह हो गया। फिर दो केंद्रक जो है दोनों सहायक कोशिका यानी कि सिनर्गिड सेल के अंदर है। तो इस प्रकार से एक परिपक्व भ्रूण कोश या मादा युग्मकोद्भिद के अंदर सात कोशिकाएं व आठ केंद्रक होते हैं। तो इसकी संरचना भी आपको तैयार कर लेनी है, कई बार आपके एग्जाम में पूछी जाती है। अगला क्वेश्चन है विपुंसन क्या है। तो देखिए विपुंसन क्या है, जब कोई मादा जनक जो है द्विलिंगी पुष्प धारण करता है तब बिना मादा प्रजनन अंग को प्रभावित किए हुए इसके परागकोश पुंकेसर को निष्कासित करके मादा पुष्प में कृत्रिम रूप से स्थानांतरित किए जाते हैं। इस प्रक्रिया को ही विपुंसन कहते हैं। देखिए जब कोई भी मादा जनक द्विलिंगी पुष्प यदि धारण करता है, अर्थात कोई भी द्विलिंगी पुष्प यदि है, तब उसमें बिना निषेचन के, सॉरी बिना मादा प्रजनन अंग को प्रभावित किए हुए इसके जो पराग कोश होते हैं, पराग कोश के अंदर बेसिकली आप पाएंगे कि पुंकेसर में क्या होते हैं, पराग कोश लगे होते हैं। तो पराग कोश पुंकेसर को निष्कासित करके मादा पुष्प के कृत्रिम रूप से स्थानांतरित हो जाता है। तो इसके जो पराग कोश होते हैं वो पुंकेसर को निष्कासित कर देते हैं, अर्थात छोड़ करके कहाँ चले जाते हैं, मादा पुष्प में कृत्रिम रूप से स्थानांतरित हो जाते हैं। इसे ही हम क्या कहते हैं, विपुंसन कहते हैं। इसके बाद एक आखिरी क्वेश्चन है, आभासी फल किसे कहते हैं। तो आभासी फल या कूट फल किसे कहते हैं, इसको हम असत्य फल भी कहते हैं, यानी कि फॉल्स फ्रूट। तो देखिए आभासी या असत्य फल या कूट फल क्या होते हैं, अक्सर आप देखे होंगे कि जब भी बात आती है फलों के निर्माण की, तो फलों का निर्माण कहाँ से होता है, अंडाशय से यानी कि ओवरी से होता है। तो ओवरी से यदि किसी भी प्रकार से फलों का निर्माण होता है तो इस प्रकार की प्रक्रिया को हम, इस प्रकार के फल को हम क्या कहते हैं, सत्य फल कहते हैं। लेकिन यदि अंडाशय के अतिरिक्त किसी भी भाग से यदि फल का निर्माण होता है तो उस प्रकार के फल निर्माण को हम असत्य फल कहते हैं या उसे हम फॉल्स फ्रूट कहते हैं। तो जब अंडाशय से फलों का निर्माण होता है तो उसे हम सत्य फल कहते हैं। लेकिन अंडाशय के अतिरिक्त किसी भी भाग जैसे पुष्पासन, बाएं दलपुंज आदि से जब फल का निर्माण होता है तो इसे हम कूट फल कहते हैं या असत्य फल कहते हैं। इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है सेव। सेव एक आभासी फल का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है। इसके बनने में मुख्य रूप से पुष्पासन की अहम भूमिका होती है, अर्थात इसका निर्माण पुष्पासन से होता है। तो जब भी आपको ध्यान में रखना है कि अंडाशय के अतिरिक्त यदि किसी भाग से फल का निर्माण होता है तो इस प्रक्रिया को हम या इस प्रकार के बनने वाले फल को हम आभासी फल या कूट फल या सत्य फल अर्थात फॉल्स फ्रूट कहते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।